प्रिश्य संबंदित तीनों अध्यादेशों को संसत की मंजूरी मिल गई क्रिश्य उपजव्यापार और वानिज्य संवर्धन और विधेक 2020 और किसार उपजव्यापार और वानिज्य विधेक अब लागू हो चुका है ऐसे में इसके पास होने के फोरण बाद भाजवा को विपक्षियों के साथ साथ अपने सयोगियों के विरोध का भी सामना करना पड़ रहा है इसे बीश बिल पारित होने के तुरंद बाद भाशपा के सहयोगी डल शीरोमणी अकाली डल की मंत्री हरसिम्रत कौर ने भी मोधी मंत्री मंजल से इस्तीफा दे दिया इस तमाब उठापटक के बावजूद प्रदान मंत्री नरेनर मोधी ने कहा है कि कृष्षी सुधार विधेरकों का पारित होना देश के किसानों और कृष्षी शेत्र के लिए बेहत खास है उन्होंने ट्वीट करके अपील की है कि किसानों को भ्रमित करने में बहुत सारी ताकते लगी हुई है मैं अपने किसान भायों और बहनों को ये भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि MSP और सरकारी खरीत की वेवस्था पहले की तरह बनी रहीगी इस कानून के जरिये किसानों के लिए कई और विकल्प के रास्ते खुलेंगे और उनके स्थितिकों और सशक्त बनाएंगे अगर इसका विरोज से विपक्षी पाटिया ही कर रही होती तो मामला इतना गर्व न परता पर हर सिम्रत कौर के स्थिफे ने विपक्ष की आवास को और मजबूती दे दी अब अब आपको बताते हैं कि आखिर क्या हैं ये टीनों बिल तो वो अपने अराज को किसी दूसरे राज्य में या किसी भी व्यक्ति और किसी भी संस्था को बेच सकते हैं। साथ ही फसलों को अब ऑन्लाइन भी बेचा जा सकेगा, जिससे किसानों को भी चॉइस और बेहतर दाम मिल पाएगा। इससे उन्हें मंजी में लगने वाली फीज भी नहीं देनी पड़ेगी। जिद्धा जुणने के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा। तेल, आलू, प्याज को अनिवारे वस्तू की लिस्ट से हटा दिया गया है। इसके पक्षमे सरकार का कहना है कि इन वस्तू का उत्पादन जरूरत से ज्यादा हो रहा है। इसलिए इनका स्टूरेज जरूरी है। ये तो हुई इसके पक्षमे बातें। लेकिन यहां यह भी समझना जरूरी है कि आखिर इसका दिरोध हो क्यों रहा है। दरसर किसानों और राज़नितिक पाचियों का कहना है कि सरकार इसके जरूरी किसानों के लिए मिनिममम सेलिंग प्राइस यानि मियूनतम समर्थन मूले को खत्म करना चाहती है। वियो तैक कारण यह भी है कि कीम्टों को तैक करने के कोई फिक्स पॉलिसी नहीं है। इसलिए नेजी कंपनिया किसानों का शोशन भी कर सकती है। रूप में इसे जो शोर से इसके मही मामा खान में लगी है।